नमस्कार दोस्तों। सो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वास्थ्य विभाग में वैकेंसीज यहाँ पर रिलीज़ कर दी गई। रिक्रूटमेंट ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुका है। अलग अलग पोस्ट इसमें यहाँ पे शामिल की जा रही। इसमें दोस्तों STAFF NURSE के लिए वैकेंसी यहाँ पे रहेगी। साथ ही साथ इसमें लैब टेक्नीशियन की यहाँ पे पोस्ट है। इसके अतिरिक्त यहाँ पे PHARMACIST की पोस्ट भी इसमें यहाँ पे रहने वाली है। साथ ही साथ RADIOGRAPHER जैसी पोस्ट भी इसमें यहाँ पे सम्मिलित कर ली गई। इसके अतिरिक्त यहाँ पे ईसीजी टेक्नीशियन की पोस्ट भी रहने वाली है। फिजियोथेरेपिस्ट का भी पद इसमें यहाँ पे शामिल किया जा रहा। OT टेक्नीशियन की पोस्ट भी इसमें आप पे रहेंगी। साथ ही साथ डाइटिशियन की पोस्ट भी है और ड्रेसर और भी इसमें अन्य पद यहाँ पे शामिल कर ली गए। और दोस्तों ये All india vacancy रहेगी। आप किसी भी राज्य से, किसी भी स्टेट से ऑल इंडिया कैंडिडेट इस वैकेंसी को बिल्कुल आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे डिस्कस करते हैं तो बताना चाहता हूँ सौ से भी ज़्यादा पदों को इसमें यहाँ पे शामिल यहाँ पे कर लिया गया। तो पूरी जानकारी वीडियो में कवर कर लेंगे। इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। चाहे तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आगे की वैकेंसी की जानकारी आगे आपको यहाँ पे मिलती रहेगी। तो चलिए बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, सीधे से बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो दोस्तों ये जो वैकेंसी यहाँ पे जो रिलीज़ की गई, broadcast engineering consultant India limited, तो बेसिल द्वारा ये रिक्रूटमेंट जारी यहाँ पे हो चुका है। नौ फरवरी को ये जानकारी ऑफिशियली वेबसाइट पे आपको प्रोवाइड करा दी गई। और दोस्तों ये जो वैकेंसी है इंदिरा गांधी हॉस्पिटल द्वारका न्यू दिल्ली के लिए रहने वाली है। बात करते हैं कौन-कौन सी पोस्ट है, कितने पद हैं, क्वालिफिकेशन क्या-क्या चाहिए और सैलरी पैकेज इसमें आपके लिए क्या तय किया गया। तो देखिए सबसे पहले नंबर पे लिखा है नर्सिंग ऑफिसर्स। तो नर्सिंग ऑफिसर कह सकते हैं STAFF NURSE की ये पोस्ट है। नर्सिंग ऑफिसर के देखिए डेढ़ सौ से भी ज़्यादा पद है, एक सौ बावन पद यहाँ पे नर्सिंग ऑफिसर के ये रहने वाले हैं। इसमें क्वालिफिकेशन के तौर पे मैट्रिक दसवीं कक्षा पास हो और ए ग्रेड सर्टिफिकेट कोर्स मांगा जा रहा है नर्सिंग का, और सर्टिफिकेट मिडवाइफ का यदि आपके पास है आप लोग अप्लाई करें। और हिंदुस्तानी फ्लुएंटली जो है आपको यहाँ पे आना है, तो मीन्स हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपको यहाँ पे बोलना आना चाहिए। बत्तीस साल उम्र इसमें आप लोगों के लिए रखी गई, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा जा रहा है। और सैलरी देखिए बेहतरीन सैलरी पैकेज मिलेगा, साठ हज़ार बारह रुपये ये आपको पर मंथ बेसिस पे सैलरी आपको दे दी जाएगी। इसके बाद देखिए अगली जो पोस्ट है सेकंड नंबर की ये रहेगी लैब टेक्नीशियन की, इसमें चार पद हैं। बीएससी एमएलटी कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर दें और डीएमएलटी कैंडिडेट्स भी हैं तो भी अप्लाई कर पाएंगे। और थ्री ईयर एक्सपीरियंस इसमें आप लोगों से मांगा जा रहा है। संबंधित आपके पास इन ट्रेड्स में आपके पास यदि एक्सपीरियंस है तो बिल्कुल आप लोग इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाएंगे। अठारह से सत्ताईस साल उम्र यहाँ पे रखी गई, अड़तीस हज़ार तीन सौ छियालीस रुपये आपको ये पर मंथ बेसिस पे सैलरी मिलेगी। इसके बाद देखिए लैब असिस्टेंट की पोस्ट है, इसमें एक पद है। मैट्रिक हो, बारहवीं कक्षा पास हो, दसवीं बारहवीं कक्षा वाले कैंडिडेट अप्लाई करें। और डीएमएलटी का कोर्स है, सिंपल डीएमएलटी है तो भी बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। और ट्वेल्थ क्लास पास है, वोकेशनल कोर्स है एमएलटी में तो भी बिल्कुल आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। अठारह से सत्ताईस साल उम्र रखी गई, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं चाहिए। तैंतीस हज़ार दो सौ चालीस रुपये आपको सैलरी मिलेगी। फोर्थ नंबर पर देखिए PHARMACIST के लिए वैकेंसी आ चुकी है, इसमें ग्यारह पर है। बी फार्मा कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर दें। ट्वेल्थ क्लास पास है, साइंस सब्जेक्ट में, मीन्स फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी में आप लोग अप्लाई करें। और फार्मेसी काउंसिल में आप लोगों को रजिस्टर्ड होना आपका ये जरूरी बोला गया है। अठारह से तीस साल उम्र रखी गई, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं चाहिए। अड़तीस हज़ार तीन सौ छियालीस रुपये आपको सैलरी मिलेगी। इसके बाद जूनियर RADIOGRAPHER, तो जूनियर RADIOGRAPHER के पाँच पद हैं। ट्वेल्थ क्लास आप लोग यहाँ पे पास हो। सबसे पहले सर्टिफिकेट इसी फील्ड में मांगा जा रहा है, डिप्लोमा कोर्स है तो बिल्कुल अप्लाई करें और बीएससी कोर्स है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। और दो दो साल का एक्सपीरियंस है तो भी बिल्कुल आप लोग आवेदन कर पाएंगे। अठारह से सत्ताईस साल उम्र रखी गई, कोई भी इसमें एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है। तैंतीस दो सौ चालीस रुपये की सैलरी आपको मिलेगी। इसके बाद ईसीजी टेक्नीशियन के यहाँ पे देखिए सिक्स नंबर पे ये तीन पद इसमें यहाँ पे शामिल कर ली गए। मैट्रिक दसवीं और बारहवीं कक्षा कैंडिडेट्स जो पास हैं आप लोग अप्लाई करें। आईटीआई कोर्स है इलेक्ट्रॉनिक में तो भी बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। साइंस में डिग्री है फिजिक्स के साथ और हिंदी भाषा की समझ है आप लोग अप्लाई करें। अठारह से सत्ताईस साल उम्र रखी गई। एक साल का वर्किंग एक्सपीरियंस इसमें आप लोगों को ईसीजी मशीन पे आपको यहाँ पे आना चाहिए। तैंतीस दो सौ चालीस रुपये आपको सैलरी पर मंथ बेसिस पे दे दी जाएगी। इसके बाद रिफ्रैक्शनिस्ट के यहाँ पे पोस्ट है, इसमें दो पद है। ट्वेल्थ क्लास आप लोग यहाँ पे पास हो, डिप्लोमा इसी फील्ड में आप लोगों से मांगा जा रहा है और बीस से बत्तीस साल उम्र रखी गई, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं चाहिए। तैंतीस दो सौ चालीस रुपये आपको पर मंथ बेसिस पे सैलरी मिलेगी। इसके बाद ऑडियोमेट्री असिस्टेंट, इसमें एक पद है और ट्वेल्थ क्लास पास हो, सर्टिफिकेट या फिर डिप्लोमा हो ऑडियोलॉजी में आप लोग अप्लाई करें। बत्तीस साल उम्र रखी गई, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं चाहिए। अड़तीस तीन सौ छियालीस रुपये ये सैलरी आपको मिलेगी। इसके बाद नाइन्थ नंबर पे फिजियोथेरेपिस्ट की पोस्ट भी आ चुकी है और फिजियोथेरेपिस्ट की कुल मिला के दो पद हैं। बीएससी प्री मेडिकल और हायर सेकेंडरी साइंस है और डिप्लोमा है फिजियोथेरेपी में, बिल्कुल अप्लाई करें। बत्तीस साल उम्र रखी गई, दो साल का फिजियोथेरेपिस्ट का आपको यहाँ पे एक्सपीरियंस भी चाहिए। छियालीस नौ सौ दो रुपये आपको पर मंथ बेसिस पे सैलरी आपको मिलेगी। इसके बाद टेंथ नंबर पे OT टेक्नीशियन की पोस्ट है, चार पद है इसमें और मैट्रिक दसवीं कक्षा पास हो या फिर बारहवीं कक्षा पास हो और ऑपरेशन रूम का आपके पास ये सर्टिफिकेट कोर्स मीन्स रिकॉग्नाइज्ड कोर्स आप लोगों से यहाँ पे मांगा जा रहा है। ऑपरेशन रूम असिस्टेंट ये कोर्स आपके पास होना चाहिए। पाँच साल का एक्सपीरियंस इसमें आप लोगों से मांगा जा रहा है और बीएससी कैंडिडेट है तो बिल्कुल आप लोग अप्लाई कर सकते हैं और इसमें कोई भी एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी यदि आपके पास बीएससी कोर्स यहाँ पे रहेगा। सत्ताईस साल उम्र रखी गई, कोई भी एक्सपीरियंस इसमें अलग से नहीं चाहिए। तैंतीस दो सौ चालीस रुपये आपको सैलरी मिलेगी। इसके बाद दोस्तों अगली जो पोस्ट रहेगी OT असिस्टेंट, इसमें पाँच पद है। ट्वेल्थ क्लास आप लोग यहाँ पे पास हो और ओटी रूम का मीन्स ऑपरेशन रूम का असिस्टेंट का आपके पास कोर्स है, बिल्कुल अप्लाई करें। सत्ताईस साल उम्र रखी गई, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं चाहिए। पच्चीस पाँच सौ बारह सैलरी आपको मिलेगी। इसके बाद ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट, इसमें दो पद यहाँ पे शामिल कर लिए गए। BSc paramedical higher secondary science में आपके पास यहाँ पे कोर्स हो, डिप्लोमा इसी फील्ड में आप लोगों से मांगा जा रहा। इक्कीस से बत्तीस साल उम्र रखी गई, दो साल का एक्सपीरियंस मांगा जा रहा है ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट का, और छियालीस नौ सौ दो रुपये ये आपको पर मंथ बेसिस पे सैलरी मिलेगी। इसके बाद असिस्टेंट डाइटिशियन का इसमें एक पद है, डिग्री होना चाहिए साइंस में, होम साइंस में या फिर होम इकोनॉमिक्स में, डिप्लोमा या फिर सर्टिफिकेट कोर्स है डाइटरी में, तो भी अप्लाई कर सकते हैं। बत्तीस साल उम्र रखी गई, एक साल का जो है डाइटरी का वर्किंग एक्सपीरियंस आप लोगों से मांगा जा रहा है। छियालीस नौ सौ दो रुपये ये आपको पर मंथ बेसिस पे सैलरी मिलेगी। इसके बाद पोस्टमार्टम टेक्नीशियन या फिर मॉर्चरी टेक्नीशियन की पोस्ट है, और देखिए मॉर्चरी असिस्टेंट, तो ये पद भी इसमें यहाँ पे शामिल कर लिए गए। तो टेक्नीशियन के दो पद हैं, असिस्टेंट का एक पद है। क्वालिफिकेशन सेम है, दसवीं कक्षा सिर्फ आप लोगों को पास होना आपका यहाँ पे जरूरी है। बत्तीस साल उम्र इसमें आप लोगों के लिए रखी गई मॉर्चरी टेक्नीशियन के लिए, और असिस्टेंट के लिए 18 से 27 साल उम्र है। और इसमें टेक्नीशियन के लिए तीन साल का एक्सपीरियंस इसी फील्ड में चाहिए, असिस्टेंट की पोस्ट के लिए पाँच साल का एक्सपीरियंस आपको चाहिए। इसमें आपको इतना सैलरी पैकेज ये पर मंथ बेसिस पे दे दिया जाएगा। अंत में दो पोस्ट और बचती हैं, ड्रेसर की। ड्रेसर के चार पद हैं, सिर्फ दसवीं कक्षा पास होना आपका यहाँ पे जरूरी है। अठारह से सत्ताईस साल उम्र आप लोगों के लिए रखी गई। पाँच साल का आपको ड्रेसर का वर्किंग एक्सपीरियंस मांगा जा रहा। इतना सैलरी पैकेज पच्चीस हज़ार, करीब करीब साढ़े पच्चीस हज़ार रुपये आपको ये पर मंथ बेसिस पे सैलरी मिलेगी। प्लास्टर रूम असिस्टेंट, तो इसमें चार पद हैं। मैट्रिक सिर्फ दसवीं कक्षा पास होना आपका यहाँ पे जरूरी है। अठारह से सत्ताईस साल उम्र रखी गई, एक साल का वर्किंग एक्सपीरियंस इसी फील्ड में आप लोगों से मांगा जा रहा है। पच्चीस पाँच सौ बारह रुपये ये आपको पर मंथ बेसिस पे सैलरी मिलेगी। बात करते हैं आपको अप्लाई किस तरीके से करना है, अप्लाई करने की लास्ट डेट क्या रहेगी। तो टेंथ नंबर का पॉइंट है, इसमें आप लोगों को यहाँ पे जानकारी दी जा रही है कि B E C I L की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पे करियर्स के सेक्शन में आपको जाना है। ऑनलाइन मोड में आपको अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आपको यहाँ पे फिल करना होगा। सारी जानकारी आपको ऑनलाइन मोड में ही आपको प्रोवाइड करानी होगी। इसके बाद देखिए आपकी लास्ट डेट की इन्फॉर्मेशन, तो देखिए लास्ट डेट जो है 24 फरवरी 2023 ये अप्लाई करने की लास्ट डेट यहाँ पे ये रहने वाली है। और दोस्तों देखिए कैंडिडेट्स को इन्फॉर्म किया जाएगा ईमेल आईडी या फिर टेलीफोन द्वारा कि स्किल टेस्ट लिया जाएगा या फिर इंटरव्यू लिया जाएगा या फिर इंटरेक्शन होगा। तो सारी जानकारी आपको बाद में आपको कम्युनिकेशन आपको यहाँ पे प्रोवाइड कराया जाएगा और सारी चीज़ें आपकी क्लियर कर दी जाएंगी। जितनी भी पोस्ट है सबके लिए आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आपको यहाँ पे फिल करना है। और दोस्तों ये जो वैकेंसी यहाँ पे जो रिलीज़ की गई ये परमानेंट नहीं है, आउटसोर्सिंग बेसिस पे यहाँ पे निकाली जा रही है। और इसके लिए जो है इंदिरा गांधी हॉस्पिटल द्वारका न्यू दिल्ली यहाँ के लिए ये रिक्रूटमेंट रहने वाला है। तो ऑल इंडिया कैंडिडेट्स इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं। यदि आपके पास क्वालिफिकेशन है बिल्कुल आवेदन कर दें। चाहे तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा क्योंकि आगे की वैकेंसी की जानकारी आपको मिलती रहेगी। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much.